समस्याएं हैं वो समस्याओं से आप छुटकरा पा सकते हैं तो हम सिधा चलते हैं महा उपाय पर जो पहला महा उपाय है वो है संतान प्रापती की उपाय देखिए अगर आप संतान प्रापती चाहते हैं या आपको संतान प्रापती में कोई मुश्किल आ रही है या कोई दिक तो इसके लिए आपको क्या करना है? सबसे पहले भगवान शीव को पतली जल की धारा अरपित करें. सुद्ध घी सीवलिंग पर लगाएं. घी अरपित करते समय नमह शीवाय नमह शीवाय बोलते रहें. फिर सीवलिंग पर पतली जल की धारा अरपित करें और पती पतनी एक स आपना हात पकर कर शंतान प्राप्ति की प्रार्थना करें उसके बाद इस मंत्र जो मैं मंत्र आपको बता रहा हूँ इस मंत्र का कम से कम आपको 108 बार जब करना है मंत्र क्या है मंत्र है ओम पारवती पिर्य नंदनाय नमहा ओम पारवती पिर्य नंदनाय नमहा तो अगर आप ये उपाय करते हैं और भगवान सीब से आप प्राप्ति की समस्या है वो निश्टी तुरूप से आपको संतान की प्राप्ति होगी अब इसका एक दूसरा उपाय भी है क्या करना है आपको सिबरातरी के दीन आटे से 11 सिबलिंगा बनाए और इस सिबलिंग का आप 11 बार इनका जलावी से करें यानि जल से आपको इसका अभी से करना है इस उपाय से भी संतान प्राप्ति की योग बनते हैं तो आप ये दो उपाय कर सकते हैं महा सिबरात्री के दिन रात के समय में और सुबह के समय में भी चाहे तो आप कर सकते हैं अब जो दूसरी उपाय है वो है धन प्राप्ति के महा उपाय है महा सिबरात्री के दन दिन आप धन की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, रात्री के समय, दूद, दही, शहद, शक्कर और घी से भगवान शीव का अभिशेक करें, लेकिन ध्यान रहे, एक-एक करके ये चीजे आपको अरपित करने हैं, एक साथ नहीं मिलाएं इसको, आपको पहले बार दूद, फिर दही, फिर स इस तरह से सारे चीज आपको अरपित करनी है, इसके बाद जल की धारा भगवान शिवलिंग पर अरपित करें, उसके बाद आपको एक मंत्र की जाप करनी है, मंत्र क्या है सुनिये, ओम पारवतीbang अमहा ओम पारवतीbang पतिय नमहा, इसका आप यठा सकती जब करें, फिर भ एक उपाय आप और कर सकते हैं, महा सिवरातरी के दिन धन प्राप्ति के लिए मचलियों को गेहूं की आटे की 108 गोलियां खिलाएं, तो आपको आटा गूत लेना है, उसकी छोटी छोटी 108 गोलियां बना लें, उसके बाद आप मचलियों को खिलाएं, और 108 गोलियां खिलाते स में आप ओम नमा शिवाय मंत्र का जाब करते रहें तो इससे भी निस्टित रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी ये ट्राइल एंड टेस्टेर उपाय है अगर आप इसको करेंगे तो आपको निस्टित रूप से इसका फैदा मिलेगा अब जो तीसरी महा उपाय है वो है रोजगार या नोकरी के लिए क्या करें शिवरात्री के दिन तो इसके लिए आपको क्या करना है सुभा सिवरात्री के जिन जल धारा से भगवान शिव का अभिशेक करें और जल की धारा का अभिशेक करते समय मन ही मन नमख Шिवाय कहते जाए फिर संध्याकाल को शिब मंदिर में 11 घी के दीपक जलाएं इसके बाद सिब जी से रोजगार की प्राप्ती की प्राप्तिना करें निस्ची तुप से आपको रोजगार की जो समस्या है उस समस्यास से आपको निजात मिलेगी और आपको रोजगार मिल जाएगा इसके साथ साथ अगर आपको नोकरी में कोई दिक्कत आ रही है अगर आप नोकरी कर रहे हैं उसमें दिक्कत आ रही है या नोकरी मिलने में दिक्कत हो रही है तो इसके लिए क्या करना है शिवरात्री के दिन शिव लिंग पर 21 बेल पत्र पर आप चंदन से ओम नमा शिवाय लिखें और इसको लिख करके आप भगवान शिव शिव लिंग पर चढ़ाएं रिक एक करके निश्चित रूप से आपको नोकरी का योग बन जाएगा आपके लिए और आपको नोकरी मिल जाएगी तो ये उपाय एक खास उपाय है जिससे आप अपने रोजगार की समस्याओं को या आपको जो नोकरी की समस्या है उसका भी आप समधान कर सकते हैं इसके सासा जो खास उपए है बिमारियों से चुटकरा पाने के लिए आप क्या करें महासिवरात्री एक ऐसा दिन है जिस जिन आपको अगर कोई बिमारी है कोई ऐसी बिमारी है जिसका समधान आपको नहीं मिल पा रही है तो इस दिन यह उपाय करके आप अपनी बिमारियों से भी छुट करा पा सकते हैं क्या है उपय चंदन का इत्र चंदन का इत्र शीविलिंग पर अरपित करें और मन ही मन हर हर महादेव बोलते रहें फिर सीविलिंग पर जलकी धरा अरपित करना है अच्छे स्वास्त के लिए भगवान से प्रार्थना करें इस मंतर का, जो मंतर मैं आपको बता रहा हूँ कम से कम एक माला या एगारा माला आप जाप करें मंतर हैं, ओम जुम्शह माम पाले पाले मंतर का जाप रुद्राक्स की माला से करना है तो अगर आप ये उपाय महा सिबरातरी के दिन कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी जो बिमारी है वो बिमारी से आपको छुटकरा मिल जाएगा ये 100% स्योर है ये तेह आप इसको करके देखें आपकी बिमारी छुमंतर हो जाएगी अब जो पाँचमी महा उपाय है सिट पिबाह के लिए क्या करें अगर आपकी साधी नहीं हो रही है आप चाहते हैं कि आपका सिट पिबाह हो जाए तो उसके लिए क्या करना है पीले बस्त धारन करके शिब मंदिर जाएग महा सिबरतरी के दिन सीवलिंग पर उतने बेलपत्र अर्पित करें जितनी आपकी उम्र है और हर बेलपत्र के साथ नमह शिवाय नमह शिवाय कहते रहें अगर मान लिजे आपकी उम्र है 30 साल तो आपको भगवान शीव सीवलिंग पर 30 बेलपत्र अर्पित करने हैं एक एक करके और हर एक बेलपत्र के साथ आपको बोलना है नमाः शिवाय नमाः शिवाय शिग्र विभाह की प्रार्थना करें आपकी इक्षा पुर्ण होगी अगर विबाह में कोई अर्चन आ रही है तो सिबरात्री के दिन सिबलिंग पर केसर मिला हुआ दूधा आप चरहें इससे भी जो विबाह में अर्चन आ रही है तो वो अर्चन खत्म हो जाएगी तो ये उपाय करेंगे तो निस्तित रूप से आपकी विबाह सिबर रूप से शिबर विबाह आपकी शिबर विबाह का योग है उसका योग बन जाएगा इसके साथ जो खास उपाय है शुखद बेवाहिक जीवन अब तो साधी नहीं हो रही है बेवाहिक जीवन शुखद हो इसके लिए क्या उपाय करें? मैंने आपको पहले बताया कि अगर आपकी साधी नहीं हो रही है तो शिक्र विवाह के लिए क्या उपाय करें अगर साधी हो गई है आपकी बेवाहिक जीवन सुखद नहीं है तो सुखद बेवाहिक जीवन के लिए आपको क्या करना है पती पतनी एक साथ शिवलिंग पर जलधार अरपित करें अर्पित करते समय शिव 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 बोलते जाएं इसके बाद शिव लिंग पर गुलाब की पंखूरिया अर्पित करें और सुखद बेवाहिक जीवन की प्रात्ना करें आपकी इक्छा पुन होगी आपका बेवाहिक जीवन सुखद होगा इसके साथ साथ सिख्छा और एकाग्रता के लिए क्या उपाय करें भगवान, शिब, महासिवरात्री के दिन अगर आपको सिख्छा में आपके एजुकेशन में या आपकी कॉनसेंट्रेशन में कोई प्रॉलेम है कोई समस्या है तो इसका भी उपाय है क्या करें आप शिब रातरी के दीन भग्वान शिब को दूद मिला हुअ जल अरपित करें लेकिन जल में थोड़ी मात्रा में अपको दूद मिलाना है और इस धारा इस मिला हुआ जल को इसकी धारा लगतार शिब लिंग पर आप गिराते रहें और धारा गिराते समय शीव, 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 शीव कहते जाएं सीविलिंग से असपर्ष कराके पांच मुखी रुद्राक्ष आप धारंद करें एक आपको रुद्राक्ष ले लेना है पांच मुखी हर मनोकामना की पूर्ती के लिए आप क्या करें आपके लिए अगर कोई भी मनोकामना आपके मन में है चाहे वो संतान की प्राप्ती हो धन की प्राप्ती हो या कोई अन्ड मनोकामना कोई भी मनोकामना हो उसकी पूर्ती भी आप महा सिवरातरी के दिन कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिब्लिंग के सामने सबसे पहले आप घी का एक मुखी दीपक जलाएं, इसके बाद सिब्लिंग पर समी पत्र आप अर्पित करें, और रुद्राक्ष की माला या एक रुद्राक्ष लाल धागे में पिरो करके भगवान शिब को अर्पित करें, नमा शिबाय का यथा सकती जब करें, जितनी बार हो सके उतनी बार आप नमा शिबाय का जब करते रहें, और मनो कामना पुन होने की प्रार्थना करें, इसके बाद रुद्राक्ष आप धारंद कर लें, लेकिन रात को सोते समय आप वो रुद्राक्ष निकाल करके र झाल, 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 झाल